क्या आप बहुत सारा extra income कमाना चाहते हो, क्या आप बोर हो चुके हो आपके 9 to 5 job से, क्या आप अपने terms and conditions पे पैसे कमाना चाहते हो, तो ये वीडियो को मत skip करना, हाई फ्रेंज कैसे हो, आप सब आपका स्वागत है मेरे चानल पर, मेरा नाम है अकामशा, जैसे कि आप जानते हो कि मैं हर वीडियो में आपके लिए exclusively work from home job opportunity और part time job opportunity के बारे में सारा update देती हूँ, मेरे चानल को subscribe करना न भूले, ताकि आप कोई भी important job notification ना मिस कर पाए, दोस्तों आज हम बात करने माले superprof.co.in के बारे में बहुत ही अच्छा website है, इसका link मैंने description box में mention किया है, आप refer कर सकते हो, अगर आपको हमेशा से online teaching में interest रहा है, अगर आप teacher बनना चाहते थे, तो आपके लिए ये सबसे ज़्यादा अच्छा opportunity है, आपको register ये website के साथ करन की ज़रूरत नहीं है, अच्छा profile बनाना है, और साथ ही साथ इसमें एक अच्छा ad बनाना है, अपने बारे में mention करते हुए, जिसमें आप अपना qualification, आपका नाम, आपकी सारे details आप mention करोगे, और आपके area of interest, जो subject आप पढ़ाना चाते हो, वो भी आप इसमें mention कर सकते हो, द आप दे दोगे, ठीक है, मैं सारा details के वीडियो में देने वाली हूँ, मेरे वीडियो को skip मत करना, पूरे वीडियो को end तक देखना, friends जैसे के आप जानते हो, आपको ये website पर जाना है, superprof.co.in, ठीक है, उसके बाद आपको right side में एक option आएगा, write your ad करके, जैसे आप write your ad क्लि तो मैंने वो select किया है, मैंने सारे details डाले है, मैंने create किया है password, और मेरा account अभी बन गया, फिर एक page open होगा, जिसमें वो आपको कूछेंगे कि आपको क्या exactly पढ़ाना है, music पढ़ाना है, arts and hobbies में जाना है, या फिर academic tutoring करना है, मैंने यहाँ पर academic tutoring में क्लिक किया है, आप कोई option आपका जो area of interest है, वैसे आप click कर सकते हो, जैसी आप वो click करोगे, तो उसमें भी आपको बहुत सारे subjects आएंगे, जो subjects आप select कर सकते हो, date सारा subjects है, जैसे कि chemical engineering है, civil engineering है, commerce है, बहुत सारे options है, मैंने यहाँ पर commerce select किया है, जैसी मैं commerce पर select करूंगी, उसके related भी और subjects में जो option म आएंगे, तो आप भी अपने accordingly, जो भी subjects commerce से related है, आप वैसे select कर सकते हो, मैंने यहाँ पर select कर दिया है, जैसी मैं वो select करूंगी, उसके बाद आपको अपना language mention करना है, कौन से language में आप बात कर सकते हो, तो Hindi, English, जो भी आपके extra languages है, आप वो mention कर सकते हो, फिर आपको next पर click क इसके बाद दोस्तों एक option आजाता है, कैसे type of class आपको चाहिए, आपको group class चाहिए, कि आपको individually student को पढ़ाना है, तो आप अपने convenience के साब से click कर सकते हो, मैंने यहाँ पर दोनों options click किया है, जैसी मैं दोनों options click करती हूँ, आपको next पर जाना है, next पर जाने के बाद आपको कोई अपना ad बहुत ही अच्छे से बनाना है, जिसमें first option है title, title बहुत जादा impressive बनाना है, तो मैंने यहाँ पर mention कर लिया है मेरा overall experience, ताकि लोग मेरे profile में वो read करते हुए ही आजाये, उसके बाद आपको आता है background, background में आपको अपना educational qualification बताना है, साती साथ अगर आपने को notification किया है, वो भी आप इसमें mention कर सकते हो, आपका profile और भी attractive हो जाएगा, उसके बाद आपको next पे click करना है, उसके बाद आपको methodology बताना है कि आप अपने classes कैसे conduct करते हो, PPT के help से आप conduct करते हो, या फिर आप कैसे प्रकार के notes देते हो, कैसे notes दोगे, तो वो सब details आपको अच teaching करना चाहते हो, या फिर आप कहां पे placed हो, आप वो भी mention कर सकते हो, तो nearby options ही आपको आएंगे, nearby जो भी आपके students located है, वही आपको approach करेंगे, और आप इसमें एक और option mention कर सकते हो, कि इसमें आपको online ही पढ़ाना है, कि आप students के घर पे जाके पढ़ाने में भी comfort रखते हो, त तो आपके हिसाब से आपको option select करना है, मैंने यहाप पे select कर गिया है अपना option, फिर सबसे लास्ट page friends, जहाँ पे आपको अपना fees बताना है, कि आप per hour कितना charge करते हो, मैंने यहाप 600 mention किया है, दोस्तों अगर आपका experience उतना नहीं है, तो आप around 400 to 500 तक आप mention कर सकते हो, फिर उसके बाद आपका profile बन गया, आपको छहिए तो अपना photo भी आप आड कर सकते हो, as a profile picture, profile picture आड करने के बाद दोस्तों आपको profile बहुत ही ज़्यादा दिखने लाइक हो जाता है, और लोग आपको बहुत ज़्यादा approach भी करेंगे, तो अच्छा एक decent profile picture डालना बहुत ही तब तक के लिए दोस्तों बबाई take care, खुश रहिए और महनत करते रहिए